हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग GK GS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन है आपका, which of the following festival is famous in Assam. आपको बताना है इनमें से कौन सा त्यौहार जो है असम में प्रसिद्ध है, ओनम, बिहू, हॉर्नबिल या फिर खर्ची पूजा। तो देखिए अगर असम की बात करें तो यहाँ का सबसे फेमस फेस्टिवल है आपका ऑप्शन नंबर बी, बिहू। ठीक है, तो बाकी के तीन फेस्टिवल्स जो आपको दिख रहे हैं उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। ओनम जो है ये आपके केरल का फेमस फेस्टिवल है, ये आपको याद रखना है। हॉर्नबिल ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम ऑफ व्यू से, मैंने इसको बहुत बार करवाया है। नागालैंड का है ये फेमस फेस्टिवल। और खर्ची पूजा हमने रिसेंटली दो दिन पहले किया है, तो ये कहाँ का है, त्रिपुरा का। याद रखना आप लोग। असम का है बिहू, ओनम किसका है, केरल का, Hornbill Nagaland and Kharchi Puja is Tripura. ठीक है, याद रखना आप लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which country has the highest number of animals. आपको बताना है कौन से देश के पास मतलब एनिमल्स की संख्या सबसे ज़्यादा है, जानवरों की संख्या सबसे ज़्यादा है, इंडिया, जापान, यूएसए या फिर श्रीलंका। ऑब्वियसली ये तो हमारे कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए भारत देश में। अगला क्वेश्चन है, who is known as the father of economics. अब आपको बताना है इकोनॉमिक्स का जनक किन्हें कहा जाता है, Herodotus, Adam Smith, William Carrier या फिर अल्फ्रेड नोबेल। तो देखिए अगर इकोनॉमिक्स के जनक की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, एडम स्मिथ को हम फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which is the largest nationalised bank of India. अब आपको बताना है भारत का सबसे बड़ा नेशनलाइज्ड बैंक कौन सा है, पीएनबी, एसबीआई, आरबीआई या फिर एचडीएफसी। तो देखिए अगर सबसे लार्जेस्ट नेशनलाइज्ड बैंक की बात करें तो ये है आपका option number B, State Bank of India is the largest nationalised bank of India. अगला क्वेश्चन देखते हैं, the concept of five year plans in India was introduced by whom. देखिए अब आपने ये तो नाम सुना ही होगा फाइव ईयर प्लान्स के बारे में, तो अब आप मुझे बताओ कि ये जो कॉन्सेप्ट है इंडिया में किसके द्वारा इंट्रोड्यूस कराया गया, चेतन शर्मा, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर हरगोविंद खुराना या फिर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और आपको ये भी याद रखना है फाइव ईयर प्लान जो है ना ये सोवियत यूनियन से लिया गया था, मतलब रशिया। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है कि कौन से कंट्री से अडॉप्ट किया गया, तो सोवियत यूनियन, यूएसएसआर। तो देखिए ये जो फाइव ईयर प्लान का कॉन्सेप्ट है ये किसके द्वारा इंट्रोड्यूस करवाया गया था, option number B Jawaharlal Nehru के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, when was first economic survey presented in India? Bharat में पहला इकोनॉमिक सर्वे कब प्रस्तुत किया गया? 1950 टू 51, 1954 टू 55, 1959 टू 60, 1967 टू 68। तो देखिए कौन सा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, 1950 टू 51। अगला क्वेश्चन है, who is the finance minister of India? अब आपको बताना है भारत के फाइनेंस मिनिस्टर कौन है। यहाँ पे देखिए और भी हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। फाइनेंस मिनिस्टर पहले मैं आपको बताता हूँ, ये हैं आपकी कौन, निर्मला सीतारमन। और ये जो आप किरण रिजिजू देख रहे हो ये क्या है, ये हैं आपके इंडिया के law and, law and justice, law and justice, law and justice minister. Mansukh Mandaviya हैं आपके health minister, Mansukh Mandaviya health minister, और धर्मेंद्र प्रधान आपके एजुकेशन मिनिस्टर। ठीक है, याद रखना आपको। किरण रिजिजू हैं आपके law and justice minister, Mansukh Mandaviya health minister, Dharmendra Pradhan is education minister and Nirmala Sitharaman is the finance minister of India. अगला क्वेश्चन देखते हैं, where is the birth place of Subhash Chandra Bose? Subhash Chandra Bose ji का बर्थ प्लेस कौन सा जगह है? कोलकाता, कोची, कटक या फिर नासिक? ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ये तो आपको पता होना चाहिए। और कुछ इंपॉर्टेंट स्लोगन्स भी हैं, जैसे कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये सारे भी आपको याद रखना है। तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन नंबर सी कटक में हुआ था। और कटक कहाँ है, कौन से स्टेट में है? तो ये है आपका उड़ीसा। और आपको ये भी याद रखना है कटक शहर जो है ये कौन से नदी के किनारे है? तो ये है आपका महानदी नदी के किनारे। ये भी क्वेश्चन आता है, Cuttack is situated on the bank of which river? तो आपको याद रखना है महानदी नदी के किनारे है कटक शहर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Kumbhalgarh fort is located in which state of India? अब आपको बताना है कुंभलगढ़ किला जो है वो भारत के कौन से राज्य में है? गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक या फिर राजस्थान? तो देखिए अगर कुंभलगढ़ फोर्ट की बात करें तो ये है आपका ऑप्शन नंबर डी राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है, who recently become the youngest person to achieve the milestone of 200 wickets in T twenty cricket? अब आपको बताना है कौन सा यंगेस्ट पर्सन जो है अचीव कर लिया है 200 wickets in T twenty cricket? Shane Warne, Shaheen Afridi, Trent Boult या फिर अक्षर पटेल। तो देखिए अभी सबसे यंगेस्ट पर्सन जिसने अचीव किया है 200 विकेट्स का माइलस्टोन टी ट्वेंटी क्रिकेट में, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी शाहीन अफरीदी। और ये कौन से, कौन से कंट्री का है? तो ये है आपका पाकिस्तान का। ठीक है, ये आपको याद रखना है, करंट अफेयर के व्यू से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, Dhamaal and Daf dance form is related to which state of India. अब आपको बताना है धमाल और डा-, दाफ डांस फॉर्म का संबंध कौन से राज्य से है? सिक्किम, हरियाणा, पंजाब या फिर राजस्थान। तो देखिए अगर धमाल एंड दाफ डांस की बात करें तो इसका संबंध है आपका ऑप्शन नंबर बी हरियाणा से। और अभी रिसेंटली हमने हरियाणा से दो और डांस किया था, एक था फाग एंड दूसरा था सांग। ये भी आपको याद रखना, मैं दो क्लास में बता चुका हूँ और ये तीसरी बार मैं बता रहा हूँ। फाग, सांग एंड धमाल एंड दाफ, ये भी आपको याद रखना है। पीडीएफ चाहिए तो आपको पता है कमेंट सेक्शन में लिंक है टेलीग्राम का, आप ज्वाइन कर सकते हो। Which US state has recently declared Diwali as a national holiday? कौन से यूएस के शहर ने, मतलब सॉरी स्टेट ने रिसेंटली डिक्लेयर किया दिवाली को national holiday? California, Los Angeles, Kansas City या फिर पेंसिल्वेनिया। तो देखिए यूएस की स्टेट की बात करें जिसने दिवाली को नेशनल हॉलीडे डिक्लेयर किया है, यह है आपका ऑप्शन नंबर डी पेंसिल्वेनिया। अगला क्वेश्चन है, how many FM transmitter meter inaugurated by PM Narendra Modi? PM Narendra Modi के द्वारा कितने एफएम ट्रांसमीटर्स इनाग्रेट किए गए हैं? 90, 91, 95 या फिर 97? तो देखिए अगर एफएम की बात करें तो पीएम मोदी के द्वारा टोटल कितने 91 एफएम जो है इनाग्रेट किए गए हैं। और अभी अगर आपसे कभी पूछ ले एफएम का फुल फॉर्म क्या होता है तो ये आपको याद रखना है। एफएम का फुल फॉर्म होता है फुल फॉर्म फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन। ये आपको याद है तो ठीक है, अगर नहीं याद है तो आप इसको लिख सकते हो फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशाखापट्टनम इज फेमस, विशाखापट्टनम क्यों फेमस है? For television, for build aeroplane, for electric locomotive, for ship building. तो देखिए ये जो विशाखापट्टनम है ये बेसिकली शिप के निर्माण के लिए फेमस है। Option number D for ship building के लिए फेमस है। अगला क्वेश्चन है, Dhalo is the popular dance of which Indian state? Dhalo जो कि एक लोक नृत्य है, प्रसिद्ध लोक नृत्य है, तो आपको बताना है कौन से राज्य का, गोवा, सिक्किम, त्रिपुरा या फिर नागालैंड। तो देखिए अगर धालो की बात करें तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए गोवा। अगला क्वेश्चन है, how many zonal office does RBI has? Reserve Bank of India के पास टोटल कितने जोनल ऑफिस हैं? 1, 2, 3, 4। तो देखिए अगर जोनल ऑफिस की बात करें तो आरबीआई के पास टोटल 4 जोनल ऑफिस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who presented the budget of 2022-23 in the parliament? ये जो अभी रिसेंटली बजट प्रस्तुत किया गया है तो ये किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ये किसके द्वारा? Option number D Nirmala Sitharaman. और अभी हमने आपको बताया कि निर्मला सीतारमन कौन है, ये आपकी फाइनेंस मिनिस्टर हैं भारत की।
अगला क्वेश्चन है, economic development mainly depends on. Economic development जो होता है वो ज़्यादातर किस पे डिपेंड करता है? नेचुरल रिसोर्स पे, capital formation, size of the market या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करें तो ये किस पे डिपेंड करता है? ये सारे के सारे पे डिपेंड करता है, नेचुरल रिसोर्स पे, कैपिटल फॉर्मेशन पे और साइज ऑफ द मार्केट पे भी डिपेंड करता है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। अगला क्वेश्चन है, in which state constitution park has been established. अब आपको बताना है कॉन्स्टिट्यूशन मतलब संविधान पार्क की स्थापना कौन से राज्य में की गई है? गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान या फिर मध्य प्रदेश। तो देखिए अगर कॉन्स्टिट्यूशन पार्क की बात करें तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी राजस्थान में स्थापना किया गया है, स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन है, Victoria waterfall is related with which river. Victoria झील का संबंध कौन सी नदी से है? नील, अमेजॉन, जाम्बेजी या फिर जायरे। तो देखिए विक्टोरिया वाटरफॉल का संबंध है आपका ऑप्शन नंबर सी जाम्बेजी से। ठीक है, तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पे आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।